नमस्कार, The News Post देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ समीर। jharkhand में बांग्लादेशी घुसपैठियों का मामला लगातार अब उछल रहा है और इसमें पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने एक बयान दिया है जो काफ़ी चर्चा में बना हुआ है। रघुवर दास ने कहा कि पाकिस्तान के परमाणु बम से ज़्यादा घातक यह बांग्लादेशी मानव बम है। इस पर हम बात करेंगे congress विधायक प्रदीप यादव से। आप भी santhal से आते हैं और मामला काफ़ी गर्म हो रहा है कि bangaldesh से लोग यहाँ पहुँच रहे हैं।
देखिए, हमें लगता है कि यह पॉलिटिकल इशू है, राजनीतिक मुद्दे के रूप में इसका उपयोग करती है भारतीय जनता पार्टी। हकीकत से कोसों दूर, जो धरातल की बातें हैं उससे उन्हें कुछ लेना देना नहीं है और ये बरसों से इस मुद्दा को वो जिंदा रखना चाहता है और इसी प्रकार के मुद्दों को वो चुनती है भारतीय जनता पार्टी, जिन मुद्दों से समाज में विभाजन हो, समाज दो भागों में बटे और बट करके फिर वोट के राजनीति में वो परिवर्तन हो, और वही है और कुछ नहीं है उससे आगे। ठीक है, उन्हीं का शासन दिल्ली में, यहाँ बीस साल तक उन्हीं का शासन रहा। अगर बांग्लादेशी एक भी घुसपैठ किया है तो उसके लिए तो दोषी वो हैं, उनको शिनाख्त करना चाहिए था, उन पर कार्रवाई करना चाहिए था। आज congress या jmm गठबंधन तो विगत तीन सालों से है, एक दिन की यह बात होती नहीं है। इसलिए इन मुद्दों को अब उन्हें याद इसलिए आ रहा है कि अब उनके कोई दूसरे मुद्दे बचे नहीं हैं, तो इन मुद्दों को लेकर के वो राजनीति करना चाहते हैं।
आप उनके मुद्दे बता रहे हो राजनीतिक, लेकिन ठीक ऐसा ही जवाब भाजपा के लोगों का कहना है कि आप लोग उन्हें वोट के बैंक के, के रूप में इस्तेमाल कर रहे हैं और स्थानीय स्तर पर तमाम राशन कार्ड हो, वोटर आईडी बनाया जा रहा है।
देखिए, हमें लगता है कि अगर इस प्रकार की एक भी व्यक्ति उनके सामने है तो कार्रवाई तो भारत सरकार को ही करनी है। आखिर भारत सरकार अपने हाथ को क्यों रोके हुए है? कौन रोकता है उन्हें? राज्य में घुसपैठ हुआ तो राज्य सरकार को भी देखना चाहिए था पहले से ही। ये तो एक दिन का मामला है नहीं। इसलिए तमाम बातें केवल congress और जो धर्मनिरपेक्ष पार्टियां हैं उन पर थोप करके वो अपनी राजनीतिक रोटी सेकते हैं, बस इतने से आगे कुछ नहीं है।
तो राज्य सरकार इस पर क्या कुछ आप मांग करेंगे, क्योंकि सत्ता में सहयोगी आप है कि इस पर कार्रवाई हो?
देखिए, राज्य सरकार के सामने बातें आएगी तो किसी की भी सरकार होगी, कोई विदेशी आकर के यहाँ घुसपैठ करेगा तो उस पर कार्रवाई होगा, इसमें कोई नई बात है नहीं। और ये बातें सामने आएगी तब तो।
बात तो सामने आई है, गिरफ्तारी भी कुछ दिन पहले हुई थी तालझारी थाना क्षेत्र में और कई ऐसे मामले हैं जिसमें बांग्लादेशी लोगों की संलिप्तता मिली।
नहीं, कोई बांग्लादेशी आया होगा, शिनाख्त हुआ होगा तो उस पर कार्रवाई हुई होगी। और हमें लगता है कि सरकार सचेत है, उनके प्रशासन तंत्र सचेत है और इन चीज़ों पर आगे कार्रवाई करेगी।
sahibganj इलाके में ऐसी भी बात सामने आई कि जो बांग्लादेशी घुसे हैं स्थानीय मुसलमान युवकों को साथ मारपीट कर रहे हैं, क्योंकि वो जो भाजपा को समर्थन देना चाहते थे, वोट देना चाहते थे। अभी तीन दिन पहले की खबर आई, थाना में मामला भी दर्ज हुआ है।
और आप लोग ऐसी बातों से परहेज कर रहे हैं।
न, हमें मेरे नॉलेज में इस प्रकार की कोई बात नहीं है। कोई बात कहीं हुई होगी तो बात की जानकारी अगर थाने में गई होगी तो प्रशासन इस पर कार्रवाई करती ही होगी निश्चित रूप से।
तो आपने सुना, इन्होंने साफ तौर पर कहा कि ऐसे मामले अगर सामने आते हैं तो उस पर केंद्र सरकार का पहले दायित्व बनता है कि किसी दूसरे देश से भारत में अगर कोई घुसपैठ कर रहा है और वो भी गंगा नदी के सहारे, तो ऐसे लोगों पर कार्रवाई करने का जिम्मा जो है वो केंद्र सरकार का, लेकिन राज्य सरकार संवेदनशील है और ऐसे मामले की जैसे ही जानकारी मिलेगी पुलिस कार्रवाई कर रही है। The news post में फिलहाल इतना ही। अपने सहयोगी संतोष के साथ Sameer, the news post, Ranchi.